प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी के आगमन को लेकर तैयारियां जोरों पर हैं पच्छास हजार किसानों से संबाद करेंगे प्रदान मंत्री केंद्रिय एक्रिशे मंत्री शिवराद सिंग चोहान भी साथ में मुझूद रहने वाले हैं किसान सम्मान निधी किसानों के खाते में ट्रांस्वर करेंगे और दशाशों में घाट पर गंगा आरती में विश्राम मिलोंगे प्रधान मंत्री बाबा काशी विश्वनात का दर्शन पूजन करेंगे प्यम मोदी और बरे का गेस्ट हाउस में विश्राम आज रहने वाला ह किसान सम्मान निधी किसानों के खाते में ट्रांस्वर करेंगे प्रधान मंतरी यह बड़ी जुआनकारी देरे आपको तो आज वरनसी जाएंगे प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी बचास हाजार किसानों से संबाद आज किया जाएगा पी-म की तरफ से तो कहीं न कहीं किसान जो हैं वो उत्साहिद भी हैं प्रधान मंत्री के इस दोरे को लेकर और किसानों के लिए अच्छी खबर भी है कि किसान सम्मान निदी गिराशी उनके बैंक अकाउंट्स में आज डिपोजिट की जाएगी तो प्यम का काशित हो रहा है किसानों से संबाद का करेक्टरम रहेगा ग्राफिक्स के ज़रे जानकारी भी देख रहे हैं आप टीव स्क्रीन पर तिन सो किसानों को आवाज की सोगात प्रधान मंत्री की तरफ से दी जाएगी और 21 किसानों से पसलों को लेकर चर्चा करेंगे और ये जरूरी भी है किसानों के खाते में सम्मान निधीर ट्रांसफर की जाएगी प्रधान मंत्री की तरफ से तो प्रधान मंत्री नरेंद्र मुदी काशी आ रहे हैं किसानों के लिए विशेशकर कई सोगात लेकर आ रहे हैं अब किसानों से संबाद कार्क्रिम है फसल को लेकर हाल जानेंगी कि फसलों का फिलाल क्या हाल बना हुआ है फसल को लेकर बाचीतों कि 300 किसानों को आवास की स्रोगात पर प्रधान मंत्री देने वाले हैं जादा जानकारी के साथ हमारे संबद दाता सचिन पांडिया हमार साथ जुट शुके हैं लाइव सचिन अब इस दोरे को लेकर क्या कुछ खास है किस तरीके से प्रधानमंत्री के कारिक्टरम रहेंगे सिलसलेबार तरीके से जानकारी दे दीजिए एक बार दर शक को बिल्कुल बसंद जिससा के परधानमंती नरानमोधी शांप 50,00 बज़े काशी पहुचने के बाद सीधा унет जीधा मेंधी गंज पहुचने के जहां 40,00 से ज्यादा किसानों को संब्धित करेंगे यह परधानमंती इंतर्षन करेंगे भी तो क्या सकते हैं आज सतरवी जो किस्त है किसानों की उसको देखते हैं कि हो सकते हैं कि आगे आने वाले जो समय है कही ना कहीं विधान सबा उसमें कैसी एहम भूमी का अपना सकता है कि जिसमें की भारती जिन्ता पाटी इन सारे रन लीते हो को ले करके चुनाल जो विधान सबा में एक बाहरी प्रचम बहुमत से जीतना चाहती है तो उसको ले करके भी एक सियासित नजरिये से भी लोग इसको देख रहे हैं कि आखिर में जो किसान है उनको जो बीस हजार से करोड की जो सौगात है अपने काशी दोरे पर देते वे नजर आएंगे पूरी तज्यारिया भावेपूर्ण हो चुकी है प्रदान में नरेन मोदी का पर इंतजार है शाम पांच बज़े की जानकारी पाप तो रही है सुतरों से की पांच बज़े पहुच जाएंगे काश जी बिलकुल बसंद जी साथ से प्रदान मंतिरी नरेन मोदी किसानों के हिस्थ की आज 20,000 से जादा करोड की सौगात देंगे उसमें कहीं न कहीं यही अंदाजा लगाए जा सकता है कि किसानों को किंद्र में आपने बात के रखने के पूरी आयम भूमी का है तो कि सिवरा स जी चोहान भी इस मौके पर आज मौजूद रहेंगे तो यह जरूर है कि आखिर में जो किसानों को लेकर के प्रदान मंतिरी नरे मोदी इतना बड़ा जो फैसला करते हैं नजर आ रहें किसानों के अंदर भी एक खुशी की लहर और लगातार इन चीजों को देखते हुए क पुशी की लहर ते दोर उठे हैं जी बिलकुल सेचन पांडे अगर बात करें उत्रपरदेश की राजनिति बड़ी अलमस्त यहां की राजनिति है देखिए बहले ही भारते जनता पार्टी को इतना सपोर्ट ना मिला हो उत्रपरदेश की जनता से लेकिन प्रधान मंतरी का दोरा उत्रप्रदेश के किसानों के साथ पूरे देश भर के किसानों को केंदर में रखना उनकी प्रात्मिक्ताओं को समझ कर बढ़ सोगात उनको देना ये भी दर्शाता उत्रप्रदेश की जनता में एक संदेश देने की कोशिश भी भारते जनता पार्टी कर रही है क्या क जब वोटिंग से पहले था कि बिल्कुल बसंद जी सी साथ से परधानमंती लगातार सौगाजों की बहुचार्ज करते में नदर आ रहे हैं भारती जनता पार्टी जो किसान क्योंकि सबसे बड़ी बात परधानमंती नर्याद मोदी पहुंचेंगे तो काशी वासे होगा भा लगातार सौगाज जो है वो जनता को सिधर देते वे नजर आ रहे हैं लोगसभा चुनाओं में प्रशन बहुमत ना मिलने की वज़े से भी कोई दिक्तस ने बिदान सबाट 27 की तैयारी अभी से स्टार्ट हो चुकी है किसानों के हित को ले करके जो यहां पर आम जन्वानस है उनकी हित की बातों को ले करके तमाम जितनी चीज़े हैं वो बारते देंता पाठी करते वे नजर आ रही है तो कह सकते हैं कि लोगसभा चुनाओं में भले कई सीटों पर वो न जीप पाए हो लेकिन हाँ अभी रान क्रणे काशी बिजाएं के प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी काशिवासियों के लिए भी खास हो जाता है दोरा किमकि संसदे colaborे बने बुड़े और संसदे चेत्र में पहुंचना खुद प्रधान मंतली नरेंदर मोदी के लिए भी खास होने वाला प्रधान मंत्री बनने के बाद तो उस्ताइट पूरी जनता है और कहिना के प्रधान मंत्री भी इन चीजों को लेकर के उस्ताइट होते वे नजर आ रहे है लगातार भारती जनता पार्टी ने पूरी तयारी कर रखी है परशासनी गमले ने पूरी तयारी कर रखी है बस इंतिजार को भी काशी को भी दुनन की तरह सजा दिया गया और लाइटिंग से ले करके खाटों पर जो की चेकिंग की दोरान यहां पर जेतने पुलिस कर्मी है वह लगातार आगे भेजते वे नजर आ रहे हैं तो क्या सकते हैं मौसम भी आज जो है कहीना कहीं नमी वरत्तावा नजर आ रहा है तो इन सारी चीजों को ले करके पूरी पूरी अलट है काशी और कहीना कहीं एक अग इसलिए भी है और यहां के जो लोग है उनके जलक पाने के लिए वैसे तारू रहते हैं सचीन पांडे अपनी नजर बनाया रखेगा इस दोरे पर जानकारी समय समय पर लेते रहेंगे आपसे फिलाल बहुत बहुत शुक्री आपका जुड़े आप महत्तपुन जानकारी आ बहुत अपनी जानकारी समय पर जानकारी आपनी आपका जानकारी समय